पेनिस का साइज़ कितना होना चाहिए, पेनिस किस उम्र तक बढ़ता है और पेनिस का जो ग्रोथ होता है वो किस उम्र के बाद रुक जाता है। तो, तो दोस्तों आज मैं इन्हीं सवालों के जवाब देने वाला हूँ आपको, तो इसलिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसलिए आप अंत तक बने रहिए। और वीडियो अगर अच्छा लगे ज़रा सा भी तो उसको लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों में, और ख़ास तौर से व्हाट्सएप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। और अगर आप पहली बार चैनल पर हो तो प्लीज़ उसको subscribe कर लेना और बेल बटन को भी दबा देना और प्लीज़ ऑल पे दबाना ताकि इस प्रकार का ज्ञानवर्धक वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों शुरू करते हैं देर ना करते हुए आज का वीडियो। दोस्तों आज का वीडियो का टॉपिक देख के तो आप समझ ही गए हैं कि आ, ये कितना रोचक है, इसलिए अंत तक बने रहिए। दोस्तों सबसे पहली बात है कि लिंग का जो साइज है वो कब तक बढ़ता है। दोस्तों इसका आ, जो उम्र है वो 22 वर्ष का है। 22 वर्ष तक जो है लिंग अपनी पूर्ण अवस्था को प्राप्त कर लेता है। वैसे तो बचपन से इसका साइज़ बढ़ता रहता है बॉडी के साथ में, लेकिन 9 साल के बाद जाके ये अचानक से ज़्यादा बढ़ने लगता है और 9 साल से 11 साल के बीच में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हो जाता है और फिर 11 साल से लेकर 16 साल के बीच में एकदम से बहुत परिवर्तन होने लगता है। अंडकोश भी बड़ा हो जाता है और उसके साइड में बाल आने लगते हैं। तो ये जो है आपका ये किशोरावस्था कहलाता है। और उसके बाद में जाके आपका फिर 16 साल से लेके 21-22 साल तक में ये अपनी पूर्ण अवस्था को प्राप्त कर लेता है। तो दोस्तों ये जानना ज़रूरी है कि ये जो उम्र होता है वो एक बहुत ही नाजुक होता है, बहुत ही ख़ास होता है और इस उम्र में अगर आप इसका थोड़ा सा देखभाल कर देंगे तो इसका पूर्ण रूप से विकास हो जाता है। दोस्तों इस उम्र में इसके आ, हमारे आ, जो पेनिस है उस पर थोड़ा सरसों का तेल का मालिश करना चाहिए, नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए, योगा करना चाहिए और <clears throat> अच्छे पौष्टिक भोजन लेना चाहिए, विटामिन मिनरल्स आदि लेना चाहिए, प्रोटीन लेना चाहिए भरपूर मात्रा में ताकि हमारे शरीर के साथ साथ उसका भी विकास हो। शारीरिक और मानसिक शक्ति और साथ साथ यौन शक्ति सभी जो है भरपूर मात्रा में हमारे शरीर में मौजूद हो, तभी तो हम आगे का जो लाइफ है उसको सही से गुजार सकेंगे। लेकिन दोस्तों क्या होता है कि जो इस उम्र के लड़के होते हैं उनको इतना नॉलेज नहीं होता, वो नादानी में गलतियां कर बैठते हैं, वो हस्तमैथुन जैसे घिनौना काम करने लगते हैं। तब आ, उनके माँ बाप को भी अंदाज़ा नहीं होता है कि हमारे बच्चे क्या कर रहे हैं। इसलिए माँ बाप को भी पता होना चाहिए कि जो ये उम्र है वो इतना नाजुक होता है कि बच्चों को बनाना और बिगाड़ना दोनों ही उनके हाथ में होता है। अगर वो ज़रा सा भी ध्यान देंगे उनकी तरफ को कि हमारा बच्चा क्या कर रहा है, बाथरूम में इतनी देर क्यों लगा रहा है, लैट्रिन में इतनी देर क्यों लगा रहा है, कि कहीं वो हस्तमैथुन तो नहीं कर रहा है। तो अगर ये सब ध्यान देंगे माँ बाप तो फिर बच्चों को मौका ही नहीं मिलेगा। बच्चों को आ, मोबाइल में क्या देख रहा है, क्या सर्च कर रहा है, उसका भी ध्यान रखना पड़ेगा उनको। ज़्यादा से ज़्यादा व्यस्त रहे बच्चा, इसलिए उनको किस प्रकार से डील करना है वो आपको आ, देखना पड़ेगा। जो माँ होती है उनको बहुत ख़ास ध्यान रखना पड़ेगा बच्चों के ऊपर कि जब बच्चा घर पर है तो वो क्या कर रहा है, किस प्रकार का एक्टिविटी कर रहा है। तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है इस उम्र में, क्योंकि इसी उम्र में ही बच्चे का ये जो सर्वांगीण विकास है वो होता है। उसके बाद में दोस्तों 21-22 साल के बाद में फिर ये जो पेनिस है उसका ग्रोथ नहीं होता है। किसी प्रकार की अगर कोई कमजोरी है, कमी है, वो दवा के द्वारा, मालिश के द्वारा दूर किया जा सकता है, लेकिन जो विकास है वो दोस्तों इन्हीं उम्र में होता है। उसके बाद में तो फिर कुछ नहीं कर सकते आप। तो दोस्तों ये थी छोटी सी जानकारी कि पेनिस का जो ग्रोथ है वो कब तक होता है, किस उम्र तक होता है। तो आपको समझ में आ गया होगा 21-22 साल तक जो है आपका जो ग्रोथ होना होता है वो हो जाता है। उसके बाद में तो सिर्फ अगर कोई कमी है किसी प्रकार की तो उसी को दूर किया जा सकता है, ग्रोथ नहीं कर सकते दोस्तों। तो दोस्तों ये थी छोटी सी जानकारी पेनिस के ग्रोथ के बारे में कि इस उम्र तक ये इसका ग्रोथ होता है और किस उम्र के बाद ये ग्रोथ रुक जाता है। अगर अच्छा लगा है वीडियो तो प्लीज़ ये दोस्तों में लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और आ, पहली बार अगर आप हमारे चैनल पर हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल बटन को भी दबा देना और प्लीज़ ऑल पे दबाना ताकि इस प्रकार का ज्ञानवर्धक वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो इसी कामना के साथ कि आप सब स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहे। जय हिंद, जय भारत।